दोस्तों, आपने Money-प्लांट का पौधा बहुत बार ग्रो किया होगा, आपके घर पे होगा भी। जब भी आप इसको प्रोपागेट करते हैं या आप एक Cutting लगाते हैं या दो Cutting लगाते हैं, पर आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसकी एक Cutting से आप तीन तीन Hanging Baskets तैयार कर सकते हैं, जिसमें आपके जो मल्टीपल शूट्स हैं तैयार हो सकते हैं। इस प्रोसेस में दोस्तों जो भी चीज़ें करनी है मैं आपको सभी चीज़ें स्टेप वाइज बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये एक पौधा है, ये मदर प्लांट आप कह सकते हैं। इससे मैंने काफ़ी सारे पॉट्स है तैयार किए हैं और दो से तीन सालों में लगभग दस से ग्यारह जो Hanging Baskets है मैंने इसी प्लांट से तैयार करी हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो हमारा प्लांट है अभी ओवरग्रोन हो रखा है और इसकी Cutting करने का सही समय अभी है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसी प्लांट से कुछ स्टेम ले लेंगे। इस वैरायटी का जो नाम है न्यून पोथोस है, इसमें न्यून कलर के पत्ते आते हैं जैसे आप देख सकते हो। इसकी जो सबसे बड़ी स्टेम है हम उसको पहले कट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जहाँ से भी ये मॉस्टिक छोड़ रही है, जो स्टेम है जहाँ से मॉस्टिक के साथ इसका कॉन्टैक्ट टूट रहा है, तो वहाँ से हम इसको कट कर लेंगे। जिसके साथ क्या रहेगा, नीचे से जो भी इसके नोड एरिया है वहाँ से न्यू शूट्स आएंगे और हमारा प्लांट जो है दोबारा से Bushy हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जो एक स्टेम ले ली है, इसके साथ ही मैं आपको Hanging Baskets बना के दिखाऊंगा कैसे आप Bushy प्लांट्स क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे दो तीन और छोटी Cutting थी, ये भी मैंने कट कर ली हैं, इनको हम दूसरी बास्केट्स के लिए यूज़ कर लेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों जो चीज़ करनी है, जो आपका जो प्लांट है जिसका आपने प्रूनिंग करी है, तो उसके बाद इसको फर्टिलाइज़र देना मत भूलिएगा। इसमें डीएपी के दाने डाल दीजिएगा या फिर आप सीवीड लिक्विड फर्टिलाइज़र एक बार ज़रूर डालिएगा। अभी हमारे पास दोस्तों ये Cutting है जो हमने अभी ली है, इसमें आप देख सकते हो सेवन टू एट लीव्स पहले से हैं और साथ के साथ इसके नोड एरिया पे हर एक नोड के साथ थोड़ी सी जो रूटिंग है हो रखी है। ये दोस्तों जो नोड एरिया रहता है इससे हमारा जो Money-प्लांट है नई शूट निकाल सकता है, जिसका मतलब है जितने सारे पत्ते हैं उतने सारे पौधे हम एक Cutting से बना सकते हैं। पर इसको सीधा लगाना बहुत गलत चीज़ रहती है, क्योंकि काफ़ी बार जो पत्ते हैं वहाँ से पौधे गलना शुरू कर देते हैं और आपकी पूरी की पूरी Cutting ख़राब हो जाती है। तो पहले तो हम यही करेंगे, इसकी जो नोड एरिया है वहाँ से इसको कट कर लेंगे। हर एक पत्ते के बीच में जो नोड एरिया है वो होना चाहिए, केवल पत्ते को कट करने से कुछ नहीं होगा, साथ में जो रूट्स हैं, जड़ें हैं और साथ में जहाँ से नोड एरिया है जो मैं आपको दोबारा से बता रहा हूँ वो ज़रूर कट करिएगा और इसके साथ हम इनको लगाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो जो साइज़ रहना चाहिए वो एवरेज साइज़ जो आप देख सकते हो इतना ही रखिएगा, ज़्यादा लंबी स्टेम मत लीजिएगा। जो भी लंबा जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको आप कट कर सकते हैं। तो आपको मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ जो भी मेरे पास स्टेम है मैं इसको कैसे कट कर रहा हूँ। दोस्तों ये जो Money-प्लांट में भी आप कर सकते हो, मॉन्स्टेरास में भी कर सकते हो, जिस पौधे में नोड एरिया रहता है उस पौधे में प्रोपेगेशन ये करनी सबसे बेस्ट रहती है। अभी इसको करने का जो मौसम रहता है वो हमेशा जुलाई और अगस्त का महीना रहता है, या फिर आप सितंबर में भी कर सकते हो। अगर आपके यहाँ पे बारिश हो रही है तो सबसे बढ़िया है, क्योंकि जितनी ज़्यादा ह्यूमिडिटी रहेगी उतनी ज़्यादा जल्दी से हमारा जो पौधा है रूटिंग करने के लायक बनेगा। अभी दोस्तों आप देख सकते हो मैंने दो से तीन Cutting ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पास थी, पर उससे कितने सारे पौधे अभी हम बनाएंगे और हर एक नोड एरिया हमने सेपरेट कर लिया है, अलग-अलग कर ली है और हर एक के साथ थोड़ी सी जो रूटिंग है पहले से ही हो रखी है, जो हमारे पौधे को और ज़्यादा जल्दी से ग्रो करने के लिए मदद करेगी। तो यहाँ पे दोस्तों लगाने से पहले मैंने थोड़ा सा पानी लिया है। इसमें हम क्या करेंगे, जो एलोवेरा जेल है उसको मिक्स करेंगे। इसका दोस्तों हमारे पौधे को लगाने के लिए बहुत अच्छा एक बेनिफिट है। जब भी हम एलोवेरा जेल को मिक्स करते हैं या पौधे की स्टेम के साथ लगाते हैं, इसमें कोई भी फंगस के चांसेस रहते हैं या आसपास आप, आपके कीड़े पतंगे मिट्टी में रहते हैं या फिर कुछ भी चीज़ें हैं, उससे बचाने के लिए हमारी जो एलोवेरा जेल है वो बहुत ज़्यादा मदद करती है। इसलिए हमने क्या किया है, पत्ते से एलोवेरा जेल निकाल कर पानी में डाली है और साथ में इसके हम टर्मेरिक पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास फंगीसाइड नहीं है तो ये आप सोर्स ले सकते हैं, जो हल्दी का पाउडर रहता है, इसके साथ कोई भी आपके फंगस वगैरह कुछ भी आपके पौधे में बिल्कुल भी नहीं आएगी। और साथ में जैसे अभी बारिश का मौसम रहता है या फिर काफ़ी बार आपके यहाँ पे एकदम से अचानक बारिश शुरू हो जाती है, उस बीच में अगर पानी ज़्यादा हो भी जाए पौधों में तो Cutting आपकी कभी भी ख़राब नहीं होगी। तो इसके लिए हमने सभी कटिंग्स को इसमें डिप कर लेना है, कम से कम एक घंटे के लिए इसमें ही रखिएगा, उसके बाद आपको निकाल कर इन पौधों को प्लांट करना है। तो इसीलिए हमने पहले इनको रख दिया है, एक घंटे के लिए हम इनको ऐसे ही रहने देंगे। तो दोस्तों आप कोई भी वैरायटी आपके पास Money-प्लांट की कोई भी नोड एरिया जहाँ से प्रोपिगेशन होती है वैसे कुछ पौधे हैं तो आप उनकी करके देखिएगा तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। तो लगाने से पहले हम देख लेते हैं कि इसके लिए मिट्टी कैसी होनी चाहिए। दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें नहीं बताऊंगा जो आपको बाज़ार से लेकर आने की ज़रूरत पड़े। तो आपने सिंपल क्या करना है, जो सैंडी सॉइल है वो इस्तेमाल करनी है, ना ही कोई कोकोपीट की ज़रूरत है, ना ही कोई वर्मी कंपोस्ट वगैरह की। उसमें चावल के छिलके अगर आपके पास है तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं है तो सिंपल रिवर सैंड है उसके साथ भी जो काम चल जाएगा। हमारे पौधे को जब भी जड़े ये हमारे जो प्लांट निकालेंगे इनको चाहिए पोरोसिटी, उसमें पानी नहीं रुकना चाहिए और आसानी से जो जड़ें हैं नीचे मिट्टी के जा सके। तो ये दोस्तों आप देख सकते हो हमने अभी Cutting निकाल ली है और करीब मैंने तीन गमले लिए हैं, इसमें हम मल्टीपल शूट्स लगा देंगे क्योंकि हमने ज़्यादा भी एक ही गमले में नहीं लगाने हैं, जिस वजह से काफ़ी बार पौधों को न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है और पौधे के पत्ते हैं छोटे हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा मैं छः से सात Cutting ही एक गमले के लिए लूँगा और लगाना कैसे है वो मैं आपको अभी बता रहा हूँ। जैसे दोस्तों जो नोड एरिया है तो उसको आपने मिट्टी में दबाना है। जो नोड एरिया को अगर आप मिट्टी में दबाएंगे तभी आपकी Cutting ग्रो कर पाएगी। सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपने ऊपर ही रख देना है, इसको अच्छे तरीके से मिट्टी में आधा इंची तक आप दबा सकते हैं। और साथ में जो रूट्स हैं जो पहले से ही होती हैं इसके, उसको भी आपने साथ में मिट्टी में रखना है, जिसके साथ क्या रहेगा, धीरे धीरे से जब हमारा प्लांट आगे बढ़ेगा तो इसकी जो रूटिंग है वो अच्छे तरीके से हेल्दी वे में होगी और आपका जो प्लांट है उसमें जल्दी से न्यू शूट्स आपको देखने को मिलेगी। तो ऐसे ही दोस्तों मैंने सभी प्लांट्स लगा दिए हैं। थोड़ी सी आप दूरी भी रखिएगा हर एक स्टेम के बीच में, क्योंकि इसके साथ क्या रहेगा, जब भी इसमें न्यू शूट्स निकलेंगे वो अच्छे तरीके से ग्रो कर पाएंगे, लीफ साइज है जो आपके पौधे का बड़ा रहेगा। ऐसे ही दोस्तों मेरे पास ये दूसरा गमला है, इस पर भी मैंने छः से सात Cutting लगा दी हैं और इनको हम अभी पानी भी देंगे।
और ये है हमारा तीसरा प्लांट, इस तीसरा पॉट, इसमें मैंने चार से पाँच Cutting लगा दी हैं और ये भी अच्छे तरीके से अभी हो जाएंगे। एक चीज़ दोस्तों और मैं आपको बताऊंगा, काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि हमें इसको सिर्फ क्ले पॉट में ही प्रोपेगेट करना है या फिर प्लास्टिक के पॉट में हमारी कटिंग्स गल जाएंगी। ऐसा नहीं होता है। आपके पौधे में ड्रेनेज होल अच्छे होनी चाहिए और पानी नहीं रुकना चाहिए, जिसके साथ कोई भी तरह के गमले में पौधे की Cutting लगा लीजिए तो हमेशा वो सक्सेसफुल रहेगी। और ऊपर से हम इनको पानी डाल देंगे। पानी भी उतना ही डालिएगा जितना हमारे पौधे ले सके। ज़्यादा पानी के साथ भी काफ़ी बार फंगस लगती है। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो, अभी मैं आपको दिखाता हूँ रिजल्ट। ये कुछ जो प्लांट की Cutting है मैंने इसी वे में लगाई थी और आपको साथ के साथ निकाल कर भी दिखाऊंगा, जो मैंने करीब एक या डेढ़ महीने पहले लगाई थी जब बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी, और उस बीच में ये केवल पंद्रह से बीस दिनों में बहुत अच्छे तरीके से रूटिंग कर गई थी और अभी रिजल्ट आपके सामने है। हैंगिंग बास्केट जितने इसमें पौधे तैयार हो रखे हैं। तो हम इनको निकाल लेते हैं और एक एक करके मैं सभी की आपको नोट Cutting दिखाता हूँ कि कैसे ग्रो हो रही है, जिससे आपको भी विश्वास होगा और आप भी इस मेथड को ट्राई कर सकेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने नॉर्मल मिट्टी में लगाया, आप खुद देख सकते हो, कुछ ज़्यादा ऐड नहीं किया है, जैसे कोकोपीट वगैरह कुछ भी मैंने नहीं ऐड किया है। और पहले आप रूटिंग देखिए कितने बढ़िया तरीके से हो रखी है, इतने अच्छे तरीके से जो रूटिंग इन सभी प्लांट्स की हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हो छोटी सी जो Cutting मैंने ली थी, फ्रेगमेंट कट किया था, उसके साथ न्यू शूट बीच में से निकली है। ऐसे हमारा जो अभी एक ये न्यू प्लांट बन गया है। अगर हम इनको अलग भी लगाना चाहें तब भी ये बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे, क्योंकि रूटिंग आप देखिए कितने बढ़िया तरीके से हो रखी है। और ये दोस्तों हमारा सेकंड नोड है जहां से आप देख सकते हो और एक न्यू शूट निकली है। सेम वैसे ही आपके पौधे भी न्यू शूट्स निकालेंगे जब आप इनको लगाएंगे। और इनको कट करके हम दोबारा से भी लगा सकते हैं, जो पुरानी जो नोड है उससे दोबारा से पौधा निकलेगा और जो न्यू प्लांट निकल रहा है या फिर निकला है उसको भी आप लगाएंगे तो वो भी ग्रो हो जाएगा। तो ऐसे दोस्तों जो Money Plant है इसको आप जितना चाहे उतना प्रोपेगेट कर सकते हैं, सिर्फ आपके पास पौधा होना चाहिए और एक साल में तीन से चार बार आप इनकी प्रोपेगेशन कर सकते हैं। और इसका एक और भी फ़ायदा है कि जितना हम इसको प्रून करते हैं उतना ज़्यादा हमारा पौधा Bushy बनता जाता है। और यहाँ पे आपको मैं सभी जो कटिंग्स है दिखा रहा हूँ जो मैंने लगाई थी डेढ़ महीना पहले अलग अलग करके, तो हम इनको अभी बड़ी हैंगिंग बास्केट में लगा देंगे क्योंकि अभी जो पाँच इंची के गमले में इनके लिए स्पेस कम है। तो आप भी ऐसे बनाएं प्लांट्स, कोई भी वैरायटी है, कोई भी आपके पास प्लांट है तो आप नोड Cutting वाला जो मेथड है ज़रूर ट्राई करके देखिए और साथ में मुझे रिज़ल्ट भी बताइएगा कि आपका रिज़ल्ट कैसा गया। अगर फिर भी आपको इस मेथड में कुछ भी प्रॉब्लम आती है, Money Plant को प्रोपेगेट करने में प्रॉब्लम आती है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा जो भी आपकी प्रॉब्लम है। पर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा, जिसके साथ और सारे काफ़ी सारे जो व्यूअर्स हैं जिनको प्रोपेगेशन करना पसंद है, Cutting से पौधे लगाने पसंद है, उनके पास ये वीडियो जाए। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपने आज तक कितने सारे पौधे इस मेथड से प्रोपेगेट किए हैं। Thank you for watching.